Hello and welcome to my YouTube channel. I am doctor Mohammad Danish और आप लोग के लिए मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ शेयर कर रहा हूँ। स्पेसिफिकली ये न्यूज़ है यूपी पीसीएस द्वारा आयोजित जीआईसी भर्ती परीक्षा और उससे जो उसका मेंस का एग्ज़ाम है उससे जुड़ी हुई मैं एक न्यूज़ की इन्फॉर्मेशन है, न्यूज़पेपर की जो इन्फॉर्मेशन है वो आपके सामने शेयर कर रहा हूँ, जो कि आयोग की तरफ से आई है। आपके सामने मैं स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, प्रवक्ता भर्ती परीक्षा 2020 मेंस के लिए करें आवेदन। <clears throat> तो जिन बच्चों का भी अभी रिज़ल्ट आया था और उनको प्रीलिम्स उनका क्वालिफाई हुआ है और मेंस उन्हें देना है, तो उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत थी, ये समझ में नहीं आ रहा था कि मेंस के लिए क्या करना है, कोई फॉर्म भरा जाएगा या किस तरीके से आगे प्रोसेस होगा। बहुत सारे सवाल उनके जुड़े हुए थे इस मेंस को लेके, तो उसके ऊपर ये न्यूज़ है, मैं आपके सामने इसको डिस्कस कर देता हूँ। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के प्रवक्ता परीक्षा, प्रवक्ता पुरुष महिला राजकीय इंटर कॉलेज मुख्य परीक्षा 2020 के लिए ऑनलाइन आवेदन शुक्रवार से शुरू हो गया है, यानी कि फ्राइडे से मेंस का जो है फॉर्म भरना शुरू हो गया है। आप इसकी वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको डिटेल मिल जाएगी। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 10 जनवरी और आवेदन की हार्ड कॉपी आयोग में जमा कराने की अंतिम तिथि 18 जनवरी है। यानी कि मेंस के लिए आपको 10 जनवरी तक अप्लाई करना है और जिसे 18 जनवरी तक उसकी हार्ड कॉपी आपको आयोग को उपलब्ध करानी है। तो इस बात का ध्यान रखिए, जल्द से जल्द इसका आप फॉर्म भरिए। आगे बढ़ते हैं। प्रवक्ता जीआईसी के 1473 पदों पर भर्ती के लिए प्रारंभिक परीक्षा 19 सितंबर को हुई थी। जैसे कि हम सब जानते हैं 19 तारीख को इसका एग्जाम हुआ था। 9 दिसंबर को प्री का रिजल्ट जारी किया गया, जिसमें करीब 15,046 अभ्यर्थी मेंस के लिए आ, सफल हुए। कुल छः विषयों के कुल सॉरी सोलह विषयों के प्रवक्ता जीआईसी के 14,073 पदों पर भर्ती होनी है। पहली बार प्रवक्ता जीआईसी के पदों पर भर्ती लिखित परीक्षा में कराई जा रही है। तो पहली बार ऐसा हो रहा है कि इसमें जो जीआईसी का मेंस है वो <clears throat> लिखित परीक्षा के बेस पे हो रहा है पहली बार जो है, क्योंकि इससे पहले कभी भी मेंस की फॉर्म में हुआ होगा लेकिन उसमें लिखित परीक्षा रिटन टेस्ट नहीं हुआ था, तो ये भी पहली बार हो रहा है। पहली बार <clears throat> प्रवक्ता जीआईसी के पदों पर भर्ती लिखित परीक्षा के द्वारा कराई जा रही है। इससे पहले सीधे इंटरव्यू से भर्ती होती थी, यानी कि आपने प्रीलिम्स क्वालिफाई किया, उसके बाद एक ही टेस्ट होता था, उसके बाद आपका सीधा इंटरव्यू होता था। इस बार उन्होंने उसको मेंस में कन्वर्ट कर दिया और मेंस भी वो भी आपका रिटन एग्जाम होगा। आयोग के संयुक्त सचिव ओम प्रकाश मिश्र के अनुसार ऑनलाइन भरे गए फॉर्म सेट का प्रिंट निकालकर समस्त संलग्नों के साथ उसे 18 जनवरी तक आपको भेजना है। यानी कि जो भी आपका मेंस का फॉर्म भरा जाएगा उसके साथ जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह लगने हैं वो आपको आयोग को करीब 18 जनवरी तक आपको पंजीकृत डाक से या व्यक्तिगत रूप से उपस्थित होकर आयोग के गेट संख्या 3 पर स्थित डाक अनुभाग के पूछताछ काउंटर पर उपलब्ध कराना है। या तो आप उसे पोस्ट बाय पोस्ट भेज सकते हैं अठारह जनवरी तक, नहीं तो बाय हैंड भी आप जमा कर सकते हैं। वहाँ आयोग जाकर आयोग के गेट संख्या तीन पर, उनके गेट संख्या तीन पर डाक अनुभाग के पूछताछ काउंटर है, वहाँ पर आप उसे जमा करा सकते हैं। एक चीज़ ये भी है। उसके अलावा आगे उन्होंने क्या कहा है कि सीधी भर्तियों की भी जो कट ऑफ है वो जारी हो गई है। तो यूपी लोक सेवा आयोग ने कई सीधी भर्तियों की कट ऑफ एवं प्राप्तांक जारी कर दिए हैं। प्राप्तांक एवं कट ऑफ अंक आयोग की वेबसाइट इकतीस दिसंबर तक उपलब्ध रहेंगे। अभ्यर्थी अपने अनुक्रमांक और जन्मतिथि के आधार पर प्राप्तांक और कट ऑफ के अंक प्राप्त कर सकते हैं। जिन पदों पर भर्ती से संबंधित प्राप्तांक कटांक अंक जारी किए गए उनमें उत्तर प्रदेश आयुष यूनानी विभाग के प्रवक्ता, रीडर के विभिन्न पद, ठीक है, संस्कृत विभाग, <clears throat> उच्च शिक्षा विभाग, पर्यावरण निदेशालय, समाज कल्याण विभाग और प्राविधिक शिक्षा विभाग के विभिन्न पद शामिल हैं। यानी कि इन इन पदों पर सीधी भर्ती हुई थी, उनकी कट ऑफ और उनका जो भी है आपके अंक उस पर आपको मिल जाएंगे। ओके, जो ये इस इन्फॉर्मेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसके बारे में आपको एक बार थोड़ा सा मैं ब्रीफ कर दूं कि जो भी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने व्यावसायिक शिक्षा एवं कौशल विकास विभाग से संबंधित प्रधानाचार्य श्रेणी के जो पद थे और उप प्रधानाचार्य पद थे और सहायक निदेशक की जो स्क्रीनिंग परीक्षा हुई थी, परीक्षा होनी उसके जो है प्रवेश पत्र जारी कर दिए हैं, वो भी आप जो है वेबसाइट से निकाल सकते हैं, राइट। तो ये मैंने आज इंपॉर्टेंट न्यूज़ मुझे लगा कि आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए, तो आप इसका इसकी वेबसाइट पर जाइए, अपना मेंस का फॉर्म भरिए। दस जनवरी इसकी लास्ट डेट है ऑनलाइन आवेदन करने की और अठारह तक इसको आपको बाई पोस्ट या बाय हैंड आप इसको आयोग में जमा कराएं। ओके, तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये न्यूज़ पसंद आई हो तो उसको ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा channel Danish career counselling. Thank you very much, thanks for watching.